Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे जो भी छात्र bcom 3rd year में है और आप देख रहे हैं एडिटिंग का जो पेपर आता है आपका, और इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये, मोस्ट में लगा जाता है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि अंकेक्षण कार्य पत्र क्या होता है, एडिट वर्किंग पेपर से बोलते हैं इसको, या फिर हिंदी भाषा में इसे अंकेक्षण संबंधी कागजात बोलते हैं। कागजात को हम फाइल भी कहते हैं, आपको पता होगा फाइल भी बोलते हैं कागजात को कि भाई अंकेक्षण की फाइल लो तो फाइल को कागजात बोलते हैं, जो भी उसको यूज होते हैं। पंद्रह टाइप के कागजात होते हैं, मैं सारे कागजात के मैं आपको आपको एक्सप्लेन करूंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है। आप लास्ट तक वीडियो बने रहिए। और यदि आपको ये नोट्स हमारा चाहिए तो आप नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे। टेलीग्राम का आप Paper Hacker सर्च कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर आप हमारे व्हाट्सएप पर मैसेज करेंगे तो आपको रिप्लाई मिल जाएगा, वहाँ सारे लिंक दे दिए जाएंगे टेलीग्राम के भी और हमारे अन्य चैनल के भी, आप जाके वहाँ देख सकते हैं, ठीक है। और Play Store का भी लिंक दे दिया जाएगा, जहाँ पर सारे ऐप भी आपको मिल जाते हैं। और एमसी के क्वेश्चनों की भी हम वीडियो बना रहे हैं, उनके भी आपको नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। आप अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस क्वेश्चन को जब भी क्वेश्चन आता है एग्जाम में तो हम किस तरीके से करके आएंगे। तो देखो ये क्वेश्चन अब मैं आपको सिंपल तरीके से बता देता हूँ, जो छुड़वाने का होगा उसमें छुड़वा दूंगा, सारा कुछ नहीं पढ़ना है, ठीक है। जो सिंपल होगा वो आपको, आपको क्लियर करके दिखा देंगे। देखो यहाँ बोला गया है अंकेक्षण करते समय अंकेक्षक बहुत से <clears throat> कागजात पत्रों को प्रयोग में लाता है। मतलब जो अंकेक्षण है, अंकेक्षण करते समय जो अंकेक्षक होता है, ठीक है, अंकेक्षण करते समय जो अंकेक्षक होता है, जो उसको देखभाल करता है, तो वो बहुत सारे कागजों का प्रयोग करता है, ठीक है। अब प्रयोग में लाता है या प्रयोग करता है, बहुत सारे कागजों का प्रयोग करता है, हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, ये बहुत सारे कागजों का प्रयोग में लाता है, ये भी लिख सकते हैं। इनमें से कुछ कागजात तो नियोक्ता को वापस कर दिए जाते हैं, जो नियोक्ता होता है उसको कुछ कागज वापस कर दिए जाते हैं, तथा कुछ तो और कुछ कागजों को क्या करता है, कुछ को वह अपने पास सुरक्षित रख लेता है। कुछ को वो जो अंकेक्षक होता है वो अपने पास सुरक्षित रख लेता है और कुछ को वापस कर देता है नियोक्ता को, ठीक है। और इस कागज या फिर प्रपत्रों को ही अंकेक्षण कार्यक्रम या अंकेक्षण संबंधी पत्र या कागजात कहा जाता है। अब आप समझ गए।
<coughs> देखो मैं सिंपल भाषा में बता देता हूँ। <clears throat> अब जब कभी अंकेक्षक की परिभाषा आ जाए क्या समझते हैं, तो आप यहां तक लिखेंगे लिखेंगे, ये तो क्लियर हो गया कि अंकेक्षक करते समय, अंक जो अंकेक्षण करते समय जो अंकेक्षक होता है वो बहुत सारे कागजों का इस्तेमाल करता है। आप इस तरीके से लिखिए, बहुत सारे कागजों का इस्तेमाल करता है, उसमें से उनमें से कुछ कागजों को नियोक्ता को वापस दे देता है और कुछ कागजों को वो अपने पास सुरक्षित रख देता है। और इन कागज जो अपने पास सुरक्षित रखे हैं, इन कागज और प्रकागजों को, या फिर प्रकागज भी कह सकते हैं या फिर कागज भी कह सकते हैं, इनको ही हम अंकेक्षण कार्यक्रम या फिर अंकेक्षण संबंधी पत्र बोलते हैं। ठीक है, समझ गया क्या? चलो यहां तक हमने कर लिया, क्लियर हो गया। उसके बाद कह रहा है ये कागज पत्र अंकेक्षक की निजी संपत्ति होती है। देखो यहाँ कह रहा है ये अंकेक्षक, यहाँ बोला गया ये कागज पत्र अंकेक्षक की निजी संपत्ति होते हैं, संपत्ति होते हैं या फिर संपत्ति होती है, ये भी लिख सकते हैं, संपत्ति होते हैं। कागज, कागज है तो आप उसमें तो आप ते हैं तो आप बहुवचन लगाएंगे, आप पता है, तो होती है, कागज संपत्ति नहीं होगी लेकिन कागज होते हैं ये लगा सकते हैं, बिल्कुल सही है, तो हम बहुवचन का प्रयोग करेंगे। और इन्हीं कह रहा है और इन्हें वह इसलिए संभाल कर रखता है कि यदि उस पर लापरवाही का आरोप लगाया जाए, मतलब किस पर, अंकेक्षक पर, यदि वो लापरवाही का आरोप लगाया जाए, मान लो किसी ने लगाया कि इसने ऐसा किया, लापरवाही का आरोप लगाया जाए, तो उस समय वह साक्ष्य के रूप में उसे प्रस्तुत कर अपना बचाव कर सके। तो यहां देखो, <clears throat> अब देखो मैं आपको यहां दोबारा से क्लियर कर देता हूं। अंकेक्षण करते समय, मैं अपनी भाषा में बता रहा हूं, अंकेक्षण करते समय अंकेक्षक बहुत सारे कागजों का इस्तेमाल करता है, उसमें से कुछ न्योता को वापस दे देता है और कुछ अपने पास सुरक्षित रख लेता है। इनको ही अंकेक्षण संबंधी पत्र बोलते हैं, कहा जाता है। और ये जो कागज है वो अंकेक्षक अपनी निजी संपत्ति समझते हैं, ठीक है, निजी संपत्ति होती है, इस प्रकार से कह सकते हैं। वो किसी को वो अपने पास रख सकते हैं, निजी मतलब खुद की है, वो जो कागज उसने अपने पास रखे वो खुद के है, मतलब किसी को देने की जरूरत नहीं है, ठीक है, और ना कोई उससे मांग सकता है ये कागज आपने क्यों लिए, ये भी नहीं बात। उसके बाद कह रहा है और इन्हें इसलिए संभाल कर रखता है, वो जो अंकेक्षक होता है वो इसलिए इसको संभाल कर रखता है क्योंकि यदि कोई लापरवाही का आरोप लगा देता है कि भाई उन्होंने मेरे साथ गलत किया, ये देखो उन्होंने अपने कागज डुप्लीकेट बनवा के कुछ कर दिया कि इसने लापरवाही का मतलब इसने गलत किया, पैसा ले दे के जो भी है, तो लापरवाही का यदि कोई आरोप लगाता है तो वो अपना क्या है, साक्ष्य जो उसके पास है, दूसरे उसके डुप्लीकेट बने हुए हैं, ठीक है, फोटो स्टेट वगैरह है, तो वो क्या है उसको वो साक्ष्य दिखाकर अपना बचाव कर सके, ठीक है। चलो अब देखो उसके बाद में कुछ जॉनसन नाम के एक विद्वान थे, ठीक है, उन्होंने कहा कि अंकेक्षक का कार्य संबंधी पत्र एक लिखित निजी सामग्री होती है, मतलब वो अपने हाथों से लिखता है अंकेक्षक, तो अंकेक्षक कार्य संबंधी जो पत्र होता है एक वो लिखित निजी सामग्री होती है जिसे एक अंकेक्षक प्रत्येक अंकेक्षण के संबंध में तैयार करता है और यह पत्र लेखा संबंधी सूचनाओं को प्रकट करते हैं, मतलब जो लेखा संबंधी सूचनाएं होती है उनको प्रकट करते हैं और इन्हें एक अंकेक्षण अपने नियोग से प्राप्त करता है। इस प्रपत्र में अंकेक्षक द्वारा प्रयोग में लाए गए जांच के तरीके, मतलब किस तरीके से उसने जांच की है और उसके निरीक्षण किस तरीके से उसने निरीक्षण किया है, निर्णय किया है, कार्य सहित जो उसने कार्य सहित जो निर्णय लिया है उसके साथ, और आर्थिक विवरणों के विषय में सूचना दी जाती है। अब उसके बाद में यहां देखो ये जॉनसन ने अपने अनुसार बताया कि ऐसा ऐसा जो पत्र होते हैं उसमें ये होता है, लेकिन इसमें हम प्रमुख अंकेक्षक कार्यपत्रों के बारे में बात करेंगे कि इसमें कौन कौन से पत्र हैं जो अंकेक्षक बनाता है। तो यहां दिख रहा है एक अंकेक्षक के लिए कागजात संबंधी प्रपत्र का बड़ा महत्व है। तो यहां उन्होंने दे रखा है, जैसे दे रखो ये शामिल करते हैं। देखो अंकेक्षण का कार्यक्रम नंबर एक, अंकेक्षण और नियुक्ता के बीच में, देखो कह रहा है अंकेक्षक और नियुक्ता के बीच हुए अनु अनुबंध और नियुक्ति पत्र की प्राप्ति, मतलब उसने नियुक्त नियुक्ति दी है तो उन दोनों के बीच में जो भी सलाह हुआ है उसके बारे में सिग्नेचर वगैरह होंगे। साथ ही साथ उन्होंने कहा है, देखो ऐसे लिखेंगे पेपर में, अंकेक्षक और नियुक्तियों के बीच में नियुक्ति पत्र, ठीक है, नियुक्ता के बीच में नियुक्ति पत्र और अंकेक्षक व्यवसाय की सूचना, सॉरी देखो अंकेक्षक, सॉरी अंकेक्षण है, ठीक है, अंकेक्षण व्यवसाय की प्रमुख विशेषताएं, मतलब जो अंकेक्षण जिसके अंकेक्षक जो कर रहा है अंकेक्षण के लिए, तो वो किस व्यवसाय के कर रहा है, उसकी विशेषताएं क्या है, वो व्यवसाय जो जिस व्यवसाय के थ्रू वो पत्र लिख रहा है, ठीक है, जो नियुक्ता और अंकेक्षक के बीच में जो संबंध किया गया है जिस व्यवसाय के लिए, तो वो व्यवसाय की विशेषता क्या है, उस विशेषता के बारे में। अंकेक्षण कार्य क्रम के संबंध में प्राप्त जानकारी और सूचनाएं, मतलब इस संबंध जो अंकेक्षण जो तैयार हो रहा है, जो व्यवसाय जिसे खुलेगा, जिसके थ्रू उन्होंने बना रहा है, उसकी सूचना और उनकी जानकारी प्राप्त करना क्या संबंधी है, उससे संबंधित जो भी जानकारी प्राप्त कर सकता है वो प्राप्त करना, वो लिखेगा पूरा पत्र। और कार्य के दौरान प्राप्त सूचनाएं और प्रमाण पत्र और अन्य वितरण जो भी प्राप्त होंगे, उनकी जो भी सूचनाएं प्राप्त होंगी, प्रमाण पत्र जो प्राप्त होगा उस व्यवसाय का वो देखेगा। और स्वास्थ्य संस्था के प्रमुख प्रालेखों की प्रतिलिपियां, मतलब कि फोटो स्टेट जिसे कहते हैं, कॉपी कहते हैं, प्रतिलिपियों को फोटो स्टेट बोलते हैं। संस्था के प्रमुख जो प्रलेखे हैं, मतलब जिन्हें लिखे हैं, जो संस्था है जो खुल रही है, जो व्यवसाय खुल रहा है, उसकी फोटो स्टेट, मतलब सारी प्रतिलिपि या मतलब कि उसकी फोटो स्टेट जिसे कहते हैं, कॉपियां, ठीक है। <coughs> उसके बाद में कह रहा है संचालक संचा, संचालकों <coughs> व अंशधारियों की सभाओं की कार्यवाही की नकल, मतलब जो संचालक है, जो संचालन कर रहे हैं और अंशधारी हैं, उन सभी की जो कार्यवाही जो कार्यवाही की है उनकी नकल, मतलब कोई उनकी कॉपी, नकल कोई कॉपी बोलते हैं। और इन पत्रों पर जोड़ी बाही कह रहा है क्या, देखो कह रहा है जोड़ बाकी एवं अन्य गणनाएं और उनकी जांच, किन किन ने इन पर जांच की है, किन किन ने गणनाएं की है, ठीक है। गत वर्षों के अंतिम खातों और अंकेक्षक के प्रति प्रतिवेदनों के प्रतिलिपियां, उनके कौन कौन अंकेक्षक के प्रति प्रतिलिपि हुए हैं, कौन कौन से अंकेक्षक की बातें जिन जिन्हें मानी है उनकी उनकी फोटो स्टेट है, ठीक है। जैसे आधार कार्ड मांग लेते हैं, भाई तुम हमारी बात से संतुष्ट हो, हाँ है, तो आप बोले अपने आधार कार्ड की फोटो स्टेट दो, इन पे साइन करो, करते हैं, तो वो चीज सब मांग लेता है अंकेक्षक, कभी वो फंस ना जाए, ठीक है ना। उसके बाद में यहाँ देखो सब कुछ यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है, मतलब कुछ तो लिख के आएंगे, मतलब यहाँ पंद्रह दे रखी है, दस लिख दो बहुत हो जाएंगे। उसके बाद में क्या अंकेक्षक टिप्पणी पुस्तक, मतलब अंकेक्षक संबंधी टिप्पणी पुस्तक होती है वो आपको जो अच्छा लगे इसमें से पंद्रह में से दस लिख दो, बहुत हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में लेन देनों, देखो जो लेनदार होते हैं और देनदार होते हैं उनकी सूची, कौन ले रहा है कौन दे रहा है, उन दोनों की सूची बनाना, ठीक है। तो ये सब कुछ दे रखे हैं, आप इतना ही कर दो बहुत हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ देखो लिखा है अंकेक्षण संबंधी कार्यपत्र को रखने का उद्देश्य क्या है, मतलब आपसे बोला था मैंने जो रखते हैं वो किस लिए रखते हैं कि वो अपने बचाव कर सके यदि कोई उस पर कार्रवाई करता है, ठीक है, अवैध कार्रवाई करता है, आरोप लगाता है, तो तो उद्देश्य क्या है रखने का, तो वो पत्रों का रखने का देखो अंकेक्षण संबंधी कार्यपत्रों को प्रमुख उद्देश्य है, देखो उसमें रखा है, यहाँ दे रखा है संदर्भ के रूप में उपयोग, मतलब वो संदर्भ के रूप में उपयोग कर सकता है। नंबर दो दे रखा है कार्य प्रगति का मूल्यांकन के द्वारा, तो यहाँ कुछ पॉइंट दे रखे हैं उनके बारे में एक्सप्लेन करना है, लेकिन उनके उद्देश्यों को आप इतना भी लिख दोगे ना, मतलब संदर्भ के रूप में उपयोग। उसके बाद में लिखता है जैसे नियुक्ता है जो नियुक्त कर रहा है, नियुक्ता द्वारा हुए अनुबंध के संदर्भ में ये कागजात पत्र <clears throat> या कागज पत्र, कागजात भी कह सकते हैं, भविष्य के संदर्भ के रूप में प्रयोग किए जा सकते हैं। मतलब यदि कोई भविष्य में यदि कोई दुर्घटना घटती है तो उसके रूप में उसे प्रयोग किए जा सकते हैं, ये संदर्भ रूप के उपयोग कर सकते हैं। कार्यप्रवाही मूल्यांकन के लिए देखो दे रखा है <coughs> कि इन कागज पत्रों के आधार पर ये आसानी से पता लगाया जा सकता है कि अंकेक्षक ने कितना कार्य कर लिया है, कि जो अंकेक्षक है वो उसने कितना कार्य कर लिया है। दूसरा है न्यायालय में प्रमाण, मतलब न्यायालय में यदि कोई आरोप लगा देता है, देखो लापरवाही का आरोप लगा देता है, नियुक्ता यदि अंकेक्षक पर लापरवाही का आरोप लगाता है तो वह प्रपत्र न्यायालय में साक्ष्य के रूप में प्रमाणित कर अंकेक्षक अपना बचाव कर सकता है। उसके बाद में यहाँ तीन चार पॉइंट है, यहाँ देखो पॉइंट तो काफी है, आप यहाँ पांच पॉइंट याद कर लीजिए, चार से पांच पॉइंट याद कर लीजिए, बहुत हो जाते हैं, ज्यादा कुछ लिखने की जरूरत नहीं होती है। देखो टीचर जब भी आपका जो होता है वो ये देखता है कि इस बच्चे ने क्या लिखा है, सही लिखा है कि बना बना के लिखा है। आप सही लिखिए, कम लिखिए, लेकिन सही लिखिए। उसके बाद भी वो लगा है अंकेक्षक कार्यकर्ताओं की जो कुशलता का मूल्यांकन, ये हेडिंग डालेंगे। उसके बाद लिखेंगे कि अंकेक्षण कार्यपत्रों की सहायता से अंकेक्षण, अंकेक्षण है वो कार्यपत्रों की सहायता से अंकेक्षक अपने जो कर्मचारी होते हैं की कुशलता का मूल्यांकन कर सकता है, मतलब कुशलता का मूल्यांकन, ठीक है, उन्हें पैसे दे सकता है कि भाई तूने इतना काम किया तो बात सही है, इन्हें पैसे देना चाहिए, तो वो मूल्यांकन कर सकता है। और साथ ही साथ यहाँ देख, यहाँ बोला गया भविष्य के, यहाँ बोला गया भविष्य में अंकेक्षण में सहायक कौन कौन होते हैं, वो बात की गई है कि भविष्य में अंकेक्षण में सहायक कौन कौन है। यहाँ देखो, यहाँ बोला गया है भविष्य में यदि उस संस्था का पुनः अंकेक्षण किया जाए जाना है, मतलब जो संस्था को पहले हमने खोल रखी है और उसका दोबारा से हमें अंकेक्षण करना है, भाई कौन कौन उसमें काम कर रहा है, इसमें कितना बिल्डिंग हुई है, मतलब कौन कौन इस नया उसने क्या बनाया, वो दोबारा से अंकेक्षण करना है। तो कह रहा है तो ये कार्यपत्र अंकेक्षक को अंकेक्षण कार्य, कार्यक्रम बनाने में सहायता करता है, मतलब पहले से बनाने में सहायता करेगा कि भाई पहले से इतना कर रखा है, इतना और कर दिया उसने, बहुत बढ़िया है, तो इसे काफी मदद मिल जाती है। तो रिपोर्ट बनाने की सुविधा, रिपोर्ट बनाने की सुविधा देखो यहाँ दे रखी है, लेकिन ज्यादा यहाँ कुछ और नहीं करना है, चार से पांच कर दीजिए, बहुत हो जाएगा। तो ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन किया। सब कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं होती है मेरे दोस्त, मतलब उतना पढ़ो जितना हमें काफी है, मतलब तीन से चार यहाँ से हम उनके उद्देश्यों को देख लेंगे कार्यपत्रों के, और साथ ही साथ और ऊपर से अंकेक्षण पत्र के बारे में पढ़ लेंगे, उनका उद्देश्य क्या है, और ये पढ़ लेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक। बस इतना है, कुछ खास नहीं है। तो I hope video पसंद आई होगी, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.